नमस्कार। आज pakistan और अजरबैजान का भाईचारे का रिश्ता है। दोनों देशों के बीच भाईचारा दोनों पक्षों के लोगों के बीच गहरी भावनाओं पर आधारित है। यह संबंध एक बड़ी संपत्ति है। हमारा रिश्ता इसी बुनियाद पर टिका है कि हम भाई हैं, हम दोस्त हैं, हम हर मुद्दे पर एक दूसरे के साथ हैं, हम हर अंतर्राष्ट्रीय संस्था में एक दूसरे का समर्थन करते हैं। जम्मू kashmir के मुद्दे पर हमारा सीधा समर्थन हमारी भाईचारे की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। साथ ही यह अंतर्राष्ट्रीय कानून के प्रति हमारा सम्मान है। दशकों से कश्मीरियों के अधिकारों का हनन और उल्लंघन किया जा रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों में स्पष्ट रूप से इस बात को बताया गया है कि कैसे kashmir के मुद्दे को हल किया जाना चाहिए, लेकिन दुर्भाग्य से UNSC के प्रस्तावों के कार्यान्वयन की कोई व्यवस्था नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हम भाई और मित्र के रूप में हमेशा आपके साथ, kashmir में अपने भाइयों के साथ, अंतर्राष्ट्रीय कानून और न्याय के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे और मुझे विश्वास है कि न्याय की जीत होगी। ये जहरीले बोल हैं pakistan की आधिकारिक यात्रा पर पहुंचे अजरबैजान के राष्ट्रपति इल्हाम अलीयेव के, जो कश्मीर-कश्मीर बोल ही पड़े। उन्होंने Bharat का बिना नाम लिए कश्मीरियों पर अत्याचार का आरोप लगाया। दरअसल Bharat हर बार अजरबैजान को करारा जवाब देकर उसकी बोलती बंद कर देता है, लेकिन माना ये जा रहा है कि आर्मेनिया Bharat दोस्ती से अजरबैजान चिढ़ा हुआ है। इसके पूर्व पाकिस्तानी प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने भी जहर उगलते हुए कहा कि pakistan ने हमेशा अजरबैजान के रुख का समर्थन किया है, जबकि भाई देश ने हमेशा लाखों कश्मीरियों के मुद्दे का समर्थन किया है, जिन्होंने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के अनुसार आत्मनिर्णय के अपने अधिकार को हासिल करने के लिए सात दशकों से अधिक समय तक भारी बलिदान दिया है। आपको बता दें कि दरअसल अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच लंबे समय से तनाव चल रहा है। कई बार दोनों देशों के बीच युद्ध भी हो चुका है। Bharat आर्मेनिया को युद्ध सामग्री देता है, जिसकी वजह से अजरबैजान Bharat से चिढ़ता है। इस्लाम के नाम पर pakistan को अपना भाई बताने वाले अजरबैजान को pakistan से युद्ध सामग्री मिल रही है। ऐसे में pakistan उसका सच्चा दोस्त बन गया है। pakistan से दोस्ती की तारीफ करते हुए इल्हाम अलीयेव ने कहा, हम अजरबैजान के सभी लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि कब्जे के समय pakistan उन कई देशों में से एक था जो हमेशा हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा था और दूसरे कराबाख युद्ध के दौरान राजनीतिक समर्थन अजरबैजान की न्यायपूर्ण स्थिति का समर्थन करने वाले pakistan के उच्च पदस्थ अधिकारियों के सीधे बयानों ने हमें अतिरिक्त शक्ति और ताकत दी। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।